डरो मत, डायल करो six three six three one seven six three. अगर आपकी उम्र अठारह साल से कम है और आप महिला हैं तो आपको ये नंबर अपने मोबाइल में ज़रूर सेव कर लेना चाहिए। नमस्कार, मैं हूं श्रद्धा राय और आप द चाणक्य पे देख रहे हैं जिम्मेदार कौन। अगर आप अपने गूगल सर्च इंजन में पी ओ आर एन यानी कि पॉर्न शब्द को टाइप करेंगे तो आप पाएंगे दस डिजिट से भी ज़्यादा सर्च रिजल्ट, वो भी सिर्फ चंद सेकंड्स में। हालांकि भारतीय संस्कृति के लिए ये कॉन्सेप्ट नया नहीं है। मध्य प्रदेश में निर्मित खजुराहो मंदिर, जो चंदेल वंश द्वारा आठ सौ पचासी ईस्वी और एक हज़ार पचास ईस्वी में बनवाए गए थे, सबसे पुरानी नक्काशी में से एक है। हालांकि बिना सेंसर वाली स्पष्ट या कट्टर कामुक कला और अश्लील साहित्य में अंतर किया जा सकता है। भारत में अश्लील कंटेंट पर प्रतिबंध लगाने का इतिहास दो हज़ार तेरह में जब Kamlesh Vaswani versus Union of India का केस रजिस्टर हुआ था। कमलेश ने याचिका दायर की थी और अपील की थी कि महिलाओं के खिलाफ हो रही हिंसा के लिए ऐसी वेबसाइट पर रोक लगाना ज़रूरी है। उनकी रिपोर्ट के हिसाब से हज़ार नहीं, लाख नहीं, बल्कि करोड़ों में ऐसी वेबसाइट है जहां पे ऐसा अश्लील कंटेंट दिखाया जाता है जिन पे प्रतिबंध लगाना ज़रूरी है। वर्ष दो हज़ार पंद्रह सेक्शन उन्यासी ऑफ I P C के तहत the Ministry of Electronic and I T ने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम को ये निर्देशन दिया कि आठ सौ सत्ताईस ऐसी वेबसाइट हैं जिसमें अश्लील कंटेंट दिखाया जा रहा है, उन्हें बैन कर दिया जाए। बैन तो ज़रूर लगा, पर यह सिर्फ थोड़े ही टाइम के लिए था। पर जब अक्टूबर दो हज़ार अठारह में उत्तराखंड के एक स्कूल में चार लड़कों ने मिलकर अपनी एक जूनियर के साथ ऐसा ही गंदा काम किया और जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो ये पता गया कि चारों लड़के ऐसी ही पॉर्न वेबसाइट से प्रेरित थे और उसके चलते उन्होंने इतना भयंकर काम किया। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने सरकार से ये अपील की कि ऐसी सारी वेबसाइट पर प्रतिबंध लगाना चाहिए ताकि फ्यूचर में यानी कि भविष्य में ऐसे क्राइम ना हो। उसके चलते फिर सरकार ने इन वेबसाइट पे बैन लगा दिया था। सन दो हज़ार बीस में जब मुंबई पुलिस को कुछ विक्टिम्स द्वारा ऐसी सूचना मिलती है कि उनके साथ जोर ज़बरदस्ती करके उनके अश्लील वीडियोस बनाए जा रहे हैं, उनकी ऐसी अश्लील गंदी पिक्चरें बनाई जा रही हैं, इसके चलते जब पुलिस ने मुंबई मलाड एरिया में मड आइलैंड के एक अपार्टमेंट में जब रेड डाली तो वहां से एक्टर गहना वशिष्ठ के साथ साथ कई और मॉडल्स और एक्टर्स को उन्होंने गिरफ्तार किया। गहना के गिरफ्तारी के तुरंत बाद ही U K based production house जिसको रिप्रेजेंट करते थे उमेश कामत को भी उन्होंने गिरफ्तार किया, क्योंकि वो ऐसे वीडियो का पोजेशन लेके उन्हें साइट पे अपलोड करते थे। नवंबर दो हज़ार बीस में पुलिस ने बालाजी टेलीफिल्म्स लिमिटेड द्वारा संचालित ऑल्ट बालाजी और अश्लील वेबसाइट सहित तेरह स्ट्रीमिंग सेवाओं के खिलाफ एफ I R में I P C, I T अधिनियम और महिलाओं के अश्लील प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारणाओं को लागू किया। पिछले वर्ष हमारी जानी मानी सेलिब्रिटी शिल्पा शेट्टी के पति यानी कि राज कुंद्रा के साथ साथ रोवा खान को भी अरेस्ट किया गया था, क्योंकि वो भी ऐसे ही अश्लील कंटेंट बनाते थे और साथ में अपने ओ टी टी पर प्रसारित भी करते थे जो इलीगल था। पॉर्नहब डेटा की रिपोर्ट के हिसाब से जब कोविड भारत में आया यानी कि दो हज़ार बीस में जब कोविड ने अपने पैर पसारना चालू किया और पहला लॉकडाउन लगा यानी कि इक्कीस दिन के लॉकडाउन के दौरान इसको यानी कि पॉर्न कंटेंट देखने की वृद्धि इस कदर बढ़ी, यानी कि एक या दो या दस या बीस परसेंट नहीं बल्कि पंचानवे प्रतिशत से देखने वालों की तादाद बढ़ गई। हालांकि भारत सरकार ने बहुत सी ऐसी साइट्स को बैन कर दिया गया है, लेकिन बहुत से ऐसे स्मार्ट लोग भी हैं जो अपनी वेबसाइट का नाम बदल के बाईपास कर जाते हैं या फिर अपने कंटेंट को एडिट कर देते हैं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय लोगों की इन सारी डिमांड को वो पूरा कर सकें। भारत में कुछ ऐसे ओ टी टी प्लेटफॉर्म हैं जो काफ़ी पॉपुलर है ऐसे ही अश्लील कंटेंट दिखाने के लिए, जैसे कि उल्लू, कुकू, एम प्राइम, न्यूफ्लिक्स जैसे एप्लीकेशन ही ऐसे अडल्ट कंटेंट, अश्लील कंटेंट दिखाते हैं, वो भी सालाना तीन सौ चार सौ रुपये की सब्सक्रिप्शन पर। इतना ही नहीं, उनकी सीरीज़ के नाम इतने खतरनाक होते हैं कि नाम सुन के ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस प्रकार का कंटेंट यहाँ पर होगा, जैसे कि पलंग तोड़, मोना होम डिलीवरी, कविता भाभी, चरम सुख। कमाल है। I T act दो हज़ार के तहत भारत देश में पोर्नोग्राफी इलीगल नहीं है, यानी कि अवैध नहीं है, पर कुछ ऐसे अधिनियम ज़रूर है ऐसे अश्लील कंटेंट बनाने पे या फिर उसका प्रसारित करने पर। सेक्शन सड़सठ के अनुसार अगर आप ऐसा कोई भी कंटेंट बनाते हैं या फिर उसे वेबसाइट, व्हाट्सएप या कोई भी सोशल मीडिया पर ट्रांसमिट करते हैं, प्रसारित करते हैं और कोई तीसरा व्यक्ति इसका इस्तेमाल करता है, आगे भेजता है, तो ऐसे में आपको लगभग तीन साल की सज़ा और पाँच लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ सकता है। नाइनटीन नाइंटी एट में तीन हज़ार से भी ज़्यादा केस रजिस्टर किए गए थे ऐसी वेबसाइट के अगेंस्ट जो कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी यानी कि चाइल्ड कंटेंट, अश्लील कंटेंट दिखाते थे। ये आंकड़ा तीन हज़ार से दस सालों के अंदर एक लाख पे पहुंच गया और फिर दो हज़ार चौदह में एक लाख से दस लाख और पिछले वर्ष एक करोड़ अस्सी लाख तक पहुंच गया। National Centre for Sexual Abuse की रिपोर्ट के हिसाब से चाइल्ड पोर्नोग्राफी बहुत ही तेज़ी से बढ़ने वाला बिजनेस है, जिसमें इंडिया टॉप पोजीशन पे आता है बनाने के मामले में भी और इसका कंजम्पशन के लिए भी। हमारे भारत देश में हर चालीस सेकंड के अंदर एक पोर्नोग्राफी वीडियो बन जाता है, जिसमें से तीस से चालीस प्रतिशत ये वीडियोस चाइल्ड पोर्नोग्राफी के होते हैं।
एक रिपोर्ट के हिसाब से यानी कि इंडियन साइबर आर्मी के डायरेक्टर के अनुसार हम जो भी क्वेरी गूगल पे या फिर सर्च इंजन में ढूंढते हैं उसमें से पच्चीस प्रतिशत चाइल्ड पोर्नोग्राफी के क्वेश्चंस यानी कि क्वेरीज होती हैं। पूरी दुनिया में यू एस और यू के के बाद इंडिया थर्ड नंबर पोजीशन पे आता है पॉर्न कंटेंट को कंज्यूम करने के मामले में। वहीं पे दस में से नौ माँ बाप को ये लगता है कि उनके बच्चे इंटरनेट का इस्तेमाल पढ़ाई करने के लिए कर रहे हैं। पॉर्न हब डेटा की रिपोर्ट के अनुसार हमारे भारत देश में जिनकी उम्र पच्चीस से लेकर चौंतीस वर्ष की है वो सबसे ज़्यादा कंटेंट यानी कि पैंतीस प्रतिशत पॉर्न कंटेंट का इस्तेमाल करती है। इसके बाद में अठारह से लेकर चौबीस साल के लोग यानी कि सत्रह प्रतिशत इसका यूसेज करती है और उसके बाद जो बहुत ही कम मात्रा में इस्तेमाल करते हैं वो पैंसठ उम्र के ऊपर हैं। इसमें से सत्तर प्रतिशत पुरुष और तीस प्रतिशत महिलाएं हैं और ये सत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा ये कंटेंट स्मार्टफोन पे देखा जाता है। अब सबसे बड़ा प्रश्न ये खड़ा होता है, जहां हमारा भारत देश पूरे वर्ल्ड में थर्ड नंबर पोजीशन पे पहुंच गया है पॉर्न के बिजनेस के मामले में, लाखों से भी ज़्यादा वेबसाइट हमारे भारत देश में पनप रही हैं, जिसके चलते बच्चों के प्रति या फिर महिलाओं के प्रति क्राइम बढ़ते चले जा रहे हैं, तो हमारी सरकार इतनी ढीली क्यों है? आंकड़ों के हिसाब से तो जनता भी उतने ही जिम्मेदार है। अब मैं आपके सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना साझा कर रही हूँ। अगर आप अठारह साल की कम उम्र के हैं या फिर आप किसी भी बच्चे या टीनेजर को जानता है जो अठारह से कम उम्र का है, या फिर आप महिला हैं, अगर आपका कोई भी ऐसा अश्लील वीडियो या फोटोग्राफ किसी ने इंटरनेट पे डाल दिया है, वायरल कर दिया है, तो आप six three six three one seven six three number पे डायल कीजिए। ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो आपका ऐसा अश्लील कंटेंट को इंटरनेट से निकालने में आपकी मदद करेगा और साथ में आपको काउंसलिंग भी देगा। याद रखिए, पोर्नोग्राफी देखना इलीगल नहीं है, पर उसको बनाना और उसे प्रसारित करना भारत देश में अवैध है। नमस्कार।